हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ भी होंगे और अपने पढ़ाई में व्यस्त भी होंगे। तो आज ना हम आपको इस video में computer के बारे में नॉलेज देने वाले हैं और मैं आपको इस video में computer के अंदर की नॉलेज और computer के बारे में यानी computer से रिलेटेड जो भी नॉलेज होगा ना दोनों शेयर करेंगे। आपके सामने ना ये computer के इमेज दिख रहे हैं जिसको यहाँ पे पर्सनली बोला गया है पर्सनल computer सिस्टम, ठीक है। तो एक यहाँ पे आपको मॉनिटर दिख रहा है, उसके बाद यहाँ पे एक सीपीयू दिख रहा है और यहाँ पे माउस, फिर वायरलेस एंड स्पीकर, साथ ही साथ कीबोर्ड भी दिख रहा है, कुछ वायर्स दिख रहे हैं। इनके बारे में ना हम आपको डिटेल में बताएंगे और आप इसके बारे में जानते भी होंगे। चलिए सबसे पहले ना हम computer के फुल फॉर्म्स को देखें। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं ना कि computer का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। तो पहले computer का स्पेलिंग पता होना चाहिए ना। तो स्पेलिंग क्या होता है computer का, C O M P U T E R, okay. तो ये होता है। तो हमने यहाँ पे ना सिंपली दे रखा है पहले से, और चलिए मैं कलर भी चेंज कर लेता हूँ ना ताकि आपको अच्छा लगे देखने में। तो सी फॉर क्या है यहाँ पे लिखा है मैंने, कैलकुलेट। कैलकुलेट का मतलब होता है गणना करना, ओके। और ओ फॉर क्या होता है, ऑपरेट। ऑपरेट मतलब होता है चलाना। एम फॉर मेमोरी, याददाश्त जिसे कहते हैं। और पी फॉर प्रिंट या छापना होता है। You for update, बदलना या उसमें बदलाव लाते रहना, ठीक है। टी फॉर ट्रांसलेट, अनुवाद करना, जैसे हिंदी से इंग्लिश में या इंग्लिश से हिंदी में करना। ई फॉर एडिट, एडिट को संशोधन कहते हैं, यानी कोई अगर मिस्टेक हो गया हो तो उसको करेक्शन कर सकते हैं आप। और आर फॉर रिसर्च या फिर रिजल्ट। आप ये सब करेंगे ना computer के अंदर तो बाद में या तो उसका रिजल्ट आएगा या फिर आप इसके थ्रू सर्च भी कर सकते हैं, कोई चीज़ पर रिसर्च भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो सिंपली मैंने आपको computer का फुल फॉर्म बताया। अच्छा, आप ना कहीं पर भी देखोगे अलग-अलग किताबों में, अलग-अलग साइट्स पे ना इसका फुल फॉर्म अलग-अलग होता है। तो ये ऐसा नहीं है कि गलत है, ये भी सही है वो भी सही है, ठीक है। सी फॉर कैलकुलेट यानी computer में हम गणना भी कर सकते हैं, और ओ फॉर ऑपरेट यानी कि computer को हम चला भी सकते हैं, ठीक है। और एम फॉर याददाश्त यानी जो भी हम computer में लिख के सेव करते हैं ना वो हमेशा सेव रहता है जब तक हम उसको डिलीट ना करें। दो दिन, चार दिन, दस दिन या फिर एक महीने या एक साल बाद भी ओपन करेंगे ना तो वो चीज़ हमें मिल जाएगा, ठीक है। और कोई चीज़ हम अगर कोई वर्क करते हैं ना, कोई चीज़ लिखते हैं तो उसको हम जब चाहे तब प्रिंट निकाल सकते हैं हार्ड कॉपी के रूप में, ठीक है। अपडेट का मतलब computer में बहुत सारी चीज़ें बदलती रहती हैं और हमें हमें अप टू डेट करती रहती है, ठीक है। ट्रांसलेट का मतलब जब चाहो तब अपना computer में हिंदी से इंग्लिश, हिंदी से इंग्लिश, इंग्लिश से हिंदी, हिंदी से और भी कोई लैंग्वेज में ना आप चेंजेस ला सकते हो, ठीक है। संशोधन का मतलब मान लो कोई फॉर्म आपने भरा ना या कोई डॉक्यूमेंट्स को आपने चलाया ना, तो अगर उसके अंदर आपने कोई चीज़ फिलअप किया और आपने उसको गलत फिलअप कर दिया है तो बाद में उसमें ना आप करेक्शन कर सकते हो, that is edit यानी संशोधन करना।
और आप computer के थ्रू ना किसी चीज़ पर रिसर्च कर सकते हो, कोई आ, काम करोगे ना computer पे तो उसका रिजल्ट भी आपको मिलेगा एज अ हार्ड कॉपी में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है computer के अंदर, इसलिए मैंने आपको computer का फुल फॉर्म बताया है, ठीक है। चलिए अब ना computer के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। तो हमने यहाँ पे कुछ शॉर्टकट की रखा है। वैसे तो computer के शॉर्टकट की ना हर जगह पे अलग-अलग एप्लीकेशंस पे अलग-अलग होते हैं और ए से लेकर के ना जेड तक होते हैं, ठीक है। और ये जो ए से जेड तक होता है ना, इनको कम्बिने कंबाइन करके चलाने के लिए हम सी टी आर एल का प्रयोग करते हैं। C T R L, C T R L का मतलब क्या होता है? जनरली कंट्रोल होता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? कंट्रोल बटन, ठीक है। इसके बारे में ना हम आपको आगे बताएंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे आपको कुछ ही शॉर्टकट कीज़ दिए हैं। जैसे जैसे हम आपको एप्लीकेशंस पढ़ाते जाएंगे ना, उस टाइम पे हम आपको और शॉर्टकट कीज़ देते जाएंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले ना कंट्रोल जी दिया है। कंट्रोल जी का मतलब होता है गो टू। गो टू का मतलब मान लीजिए ना आप यहाँ पर हो और आपको इस लाइन पे जाना है ना, तो आप क्या करोगे, कंट्रोल जी दबाओगे, एक पॉपअप खुलेगा और उसके अंदर आप लाइन काउंट कर लो वन टू थ्री फोर फाइव। जब उसके अंदर ना आप फाइव डाल करके आप इंटर करोगे ना तो आप पांचवें लाइन पे पहुंच जाओगे। तो ऐसे हम किसी भी लाइन पे पहुंचने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, गो टू का। तो आप समझ ही गए होंगे शॉर्टकट की कितना आसान है और ज़रूरी भी है, ठीक है। चलिए उसके बाद फाइंड, जैसे मान लीजिए ना यहाँ पे मुझे ढूंढना है कि कहाँ पे बोल्ड लिखा है, तो मैं क्या करूँगा, कंट्रोल एफ कीबोर्ड के माध्यम से जब प्रेस करूँगा ना तो एक पॉपअप खुलेगा, यानी एक विंडो खुलेगा। उस विंडो के अंदर हमें ना बोल्ड लिखना पड़ेगा, ठीक है। और बोल्ड लिख के जैसे इंटर करेंगे ना तो वो यहाँ पे बोल्ड लिखा हुआ है ना, इसको हाईलाइट कर देगा। तो ऐसे हम किसी भी वर्ड को ना ढूंढने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, फाइंड का प्रयोग करते हैं। वैसे किसी चीज़ पर कोई वर्ड है उसको लिखा है और उसके अंदर आपको अंडरलाइन लगाना है, मतलब ऐसा उसके अंदर ऐसा आपको लगाना है, तो आप किसका प्रयोग करोगे, कंट्रोल यू का। पहले ना आपको वर्ड को सेलेक्ट करना पड़ेगा, फिर कंट्रोल यू दबा दोगे तो उसके अंदर ऐसा अंडरलाइन बन जाएगा। क्लियर है क्या? हाइपरलिंक का मतलब क्या होता है, एक वर्ड के अंदर दूसरे वर्ड को छुपा देना, जब क्लिक करोगे तो वो वर्ड शो हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे आप इंटरनेट पे ना गूगल पर जा कर के कोई चीज़ सर्च करते हो तो पहले उस पर बहुत सारे ऐसे ऐसे ऑप्शन लिख करके आते हैं, ठीक है। जब आप इसको खोलते हो ना तब फिर एक नया पेज खुलता है, तो यानी इस लाइन पर वो पेज इंटरलिंक है। समझ में आया क्या? जब आप इस पर क्लिक करोगे तभी ये पेज खुलेगा। इसको बोलते हैं हाइपरलिंक, यानी एक वर्ड के अंदर दूसरा वर्ड को छुपा के रखना है या उसके अंदर जोड़ के रखना, ठीक है। ओके, अब आता है राइट। मान लीजिए आपने कोई वर्ड लिखा है ना और उसको आपको राइट साइड में भेजना है, तो आप कंट्रोल आर दबाओगे तो राइट साइड में पहुंच जाएगा, लेफ्ट में भेजना है तो कंट्रोल एल दबाओगे लेफ्ट साइड में चला जाएगा। ओके, चलो तो ये भी हो गया। अब आगे मूव करते हैं, कंट्रोल ए। कंट्रोल ए का मतलब मुझे मान लीजिए ना पूरा ये जितना लिखा हुआ है ना एक साथ सभी को सेलेक्ट करना है। जब मैं ना कंट्रोल ए प्रेस करूंगा कीबोर्ड के माध्यम से तो हमारा पूरा सेलेक्ट हो जाएगा ये जितना लिखा हुआ टेक्स्ट है। ओके, तो ये बात भी आपको समझ में आ गया। अब आगे मूव करते हैं।
देखिए अगला है ना बोल्ड। बोल्ड मतलब किसी वर्ड को मोटा करना। मोटा करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, बोल्ड का। ओके, और वी मतलब होता है पेस्ट। पेस्ट मतलब एक चीज़ आपने लिखा है और जैसे मैंने यहाँ पे गो टू लिखा है, इसी को मुझे ना बार बार लिखना है, तो मैं क्या कर लूँगा, पहले इसको कॉपी कर लूँगा, यानी एज ए जीरोक्स कर लूँगा, किसके अंदर, computer के अंदर, और फिर पेस्ट करता जाऊँगा, कंट्रोल we दबाता जाऊँगा, तो ये गो टू गो टू बार बार ऐसा लिखता चला जाएगा। ठीक है, गो टू फिर गो टू, ऐसा जितनी बार पेस्ट करूँगा ना उतनी बार वो लिखता चला जाएगा। मतलब मेरे को बार बार ना उस वर्ड को लिखना नहीं पड़ेगा, बस कंट्रोल we दबाते जाऊँगा और आता जाएगा। कोई वर्ड है और उस वर्ड को अगर मुझे तिरछा लिखना है, जैसे मान लीजिए मैंने लिखा है गो, ये सीधा है और मुझे थोड़ा सा तिरछा लिखना है ऐसे, ठीक है, ऐसा थोड़ा तिरछा टाइप में, ठीक है, थोड़ा तिरछा हो गया ना, तो इसके लिए हमें किसका प्रयोग करना पड़ेगा, इटैलिक का। तो कॉपी तो मैंने बता ही दिया। मान लीजिए ना आपने कोई चीज़ लिखा है या कोई चीज़ आपने ड्रॉ किया है और उसको आपको ना सेव करके रखना है, तो आप कंट्रोल एस का बटन दबाएंगे तो सेव ऑप्शन का पॉपअप खुलेगा, आपको अपना नाम वहाँ पे लिखना है और इंटर कर देना है लोकेशन चूज करके, तो आपका वो फाइल सेव हो जाएगा। जब चाहो ना उस फाइल को ओपन करने के लिए आप कंट्रोल ए का प्रयोग कर लोगे, तो कंट्रोल ओ से क्या हो जाएगा, आपका वो डॉक्यूमेंट खुल जाएगा। ठीक है, खोजने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उस विंडो के अंदर अपने फाइल को सर्च करना पड़ेगा और ओके कर दोगे खुल जाएगा। तो मैं ये सारे शॉर्टकट कीज़ का ना प्रयोग आपको बताऊंगा, पर अभी नहीं, अभी मैं आगे बढ़ता हूँ। जैसे जैसे एप्लीकेशंस का यूज करते जाऊंगा वैसे वैसे मैं आपको ये सारे शॉर्टकट कीज़ का प्रयोग भी बताते जाऊंगा। ठीक है, तो चलिए आगे मूव करते हैं। हमने यहाँ पे माउस ले रखा है क्योंकि माउस का यूज करेंगे अभी थोड़ी देर बाद, तो इसलिए हमने यहाँ पे माउस का फिगर बना लिया है। तो जनरली माउस का फिगर आपको दिख ही रहा होगा, ये माउस का फिगर है। ठीक है, जनरली माउस में क्या होता है ना कि तीन बटन होते हैं। एक तो आपको ये राइट बटन दिख रहा है, ठीक है, दूसरा यहाँ पे लेफ्ट बटन दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पे लेफ्ट बटन, और ये बीच वाला जो दिख रहा है ना उसको हम लोग स्क्रॉल बोलते हैं, स्क्रॉल बार। ठीक है, जनरली ना स्क्रॉल बार को हम ऊपर और नीचे ऐसा घुमाते हैं, ऊपर नीचे ऐसा घुमाते हैं। ठीक है, जब हम ना स्क्रॉल बार को ऊपर और नीचे करते हैं ना तो हमारा जो एप्लीकेशंस के पेज होते हैं ना वो पेज भी हमारा ऊपर नीचे करते रहते हैं। ठीक है, तो जनरली हम क्या करते हैं, किसी भी पेज या एप्लीकेशंस को ऊपर नीचे करना हो ना, up down up and down करना हो, तो हम माउस का प्रयोग किसके लिए करते हैं, माउस का प्रयोग का कौन सा बटन यूज करते हैं, स्क्रॉल बार। ठीक है, ओके। और लेफ्ट एंड राइट जो होता है ना, तो एक्चुअली में लेफ्ट बटन एक्सेस करने के लिए होता है, किसी फाइल में या फिर किसी चीज़ को एक्सेस करना है ना तो हम लेफ्ट बटन का प्रयोग करते हैं। और राइट बटन का ना किसी भी ऑप्शन उससे रिलेटेड जो भी एप्लीकेशंस है ना उससे रिलेटेड और भी कोई एक्स्ट्रा हमें ऑप्शन चाहिए होगा तो उसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, राइट बटन का। ठीक है, ये भी मैं आपको यूज़ एक एक करके समझाऊंगा। अभी फ़िलहाल आप याद करते चलो कि हम लोग स्क्रॉल बार का प्रयोग पेज में, एप्लीकेशंस में, वो एप्लीकेशंस को ऊपर नीचे या पेज को ऊपर नीचे करने के लिए करते हैं। लेफ्ट बटन का डायरेक्टली एक्सेस करने के लिए करते हैं। राइट बटन का उस पेज से रिलेटेड या एप्लीकेशन से रिलेटेड एक्स्ट्रा ऑप्शन को पाने के लिए करते हैं।
ओके। और माउस जिस चीज़ पर रखा हो होता है ना उसको हम माउस पैड कहते हैं। तो ये बात तो आपको समझ में आ गया होगा। तो आगे मूव करें क्या? चले तो आगे मूव करते हैं। अब हम ना computer का स्क्रीन यहाँ पे ले लिए, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स बताने वाला हूँ और आपको ये ना बहुत अच्छे से याद करना है और माइंड में इसको कैप्ट करके रखना है, मतलब सेव करके रखना है। ओके, तो देखिए यहाँ पर आपको कोने में ये दिख रहा है ना, इस कोने में जो होता है ना, यहाँ पे आपको actually date and time show होता है, ठीक है। तो कभी भी computer में अगर आपको डेट एंड टाइम देखना है ना तो आप इसी कोने की तरफ कॉर्नर में आपको दे, देखना होगा। तो यहाँ पे आपको डेट एंड टाइम शो होगा, ठीक है, ओके। और यहाँ पे ये जो पट्टी दिख रहा है ना आपका, ऐसा करके पट्टी जो दिख रहा है, इस नीली पट्टी जो है या नीली जो यहाँ पे ऐसा एक सरफेस दिख रहा है ना, उसको हम लोग जनरली टास्क बार बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? Task bar. हम जितने भी एप्लीकेशंस को ओपन करते हैं ना, वो सारे एप्लीकेशंस जो अभी चल रहे हैं या रन हुए हैं, अभी वो ओपन हुए हैं, वो यहाँ पर शो होंगे, ठीक है। कहाँ पे? ये टास्क बार में। क्लियर है क्या? चलिए आगे मूव करते हैं। तो ये बात तो आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम आगे मूव करें। यहाँ पर कॉर्नर में ना आपको एक ऐसा लोगो दिख रहा है, उस लोगो पे क्लिक करोगे ना तो आपका एक पॉपअप खुलेगा। एक्चुअली में इस ऑप्शन से हम computer के अंदर एक्सेस करते हैं या computer के हर एक ऑप्शंस को यूज करते हैं। जनरली इसका नाम क्या होता है? स्टार्ट बटन। कभी-कभी हम ना इसको विंडो बटन भी कहते हैं, ठीक है। तो इसी का नाम विंडो बटन भी है, इसी का स्टार्ट बटन भी है, ठीक है। तो ये भी आपको समझ में आ गया। चलिए आगे मूव करें क्या? ओके, यहाँ पे आपको छोटे-छोटे ऐसा बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं ना, इन छोटे-छोटे जो आपको दिख रहे हैं वाइट अलग-अलग कलर्स में ना, इनको हम लोग आइकन बोलते हैं, आइकन। लेकिन बहुत सारे हैं इसलिए इनको हम क्या बोलते हैं? आइकन्स, ठीक है। तो ये हमारा आइकन्स है। क्लियर है क्या? डायरेक्टली हम जो फाइल सेव करते हैं ना, वो हम डेस्कटॉप पे सेव करते हैं तो यहाँ पे जाके सेव हो जाता है। हम जल्दी यहाँ से क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। या फिर रोज़ डेली बेसिस पर जो हम एप्लीकेशंस को यूज करते हैं ना कोई भी, तो उसको हम यहाँ पे इस डेस्कटॉप पे रख लेते हैं जनरली, इसलिए कि हमें बार-बार इस विंडो बटन पे जाके एक्सेस करने में टाइम लगेगा, तो हमारा टाइम बच जाएगा। जब हमारे पास सामने ही रहेगा, हम इसको क्लिक करके ओपन कर लेंगे, डायरेक्टली एक्सेस कर लेंगे, ठीक है। और अब एक लास्ट बचा, और लास्ट क्या है बता दूं मैं आपको कि ये जो आपको पूरा पूरा स्क्रीन दिख रहा है ना, जिसमें ये टास्क बार है, डेट एंड टाइम है एंड, uh, विंडो टैब है और uh, ये आइकन्स है, ये सब जो दिख रहे हैं ना, इन सभी को डेस्कटॉप कहा जाता है। जनरली इनको क्या बोला जाता है? डेस्कटॉप, ठीक है। तो मैंने इसको लिखा नहीं है, अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डेस्कटॉप, ठीक है। तो इसको डेस्कटॉप बोलते हैं। और यहाँ पर आपको ये ऐसा लोगो दिख रहा है ना, इस लोगो को विंडो लोगो बोलते हैं, ठीक है। जनरली माइक्रोसॉफ्ट, बिल गेट्स याद होगा ना, बिल गेट्स जो रिचेस्ट पर्सन थे अपने, अ, पूरे वर्ल्ड के, ठीक है। तो ये बात आपको नोट करके रखना है कि ये जो यहाँ पे है ना, ये लोगो दिख रहा है, बाय डिफॉल्ट ये स्क्रीन होता है डेस्कटॉप का, ठीक है। फिर आप जब चाहो तब यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो लगा सकते हो या फिर अपने अकॉर्डिंग कोई भी यहाँ पे इमेजेज को लगा सकते हो। ये मैं आपको बताऊंगा, अभी फिलहाल आगे मूव करते हैं। तो क्या ये सब बातें समझ में आ गई क्या? ठीक है, चलिए अब आगे मूव करते हैं।
मैंने आपसे क्या बोला था स्टार्टिंग में कि मैं computer से रिलेटेड और computer के अंदर दोनों एक साथ बताते चलूंगा, ताकि आपको वेट ना करना पड़े कि पहले computer के बारे में पढ़ो फिर computer के अंदर चीज़ें पढ़ो। नहीं, मैं साथ में दोनों बताते चलूंगा ताकि आप computer के अंदर भी एंजॉय करते चलो और computer से रिलेटेड भी फैक्ट्स जानते चलो। ठीक है, तो देखो डेस्कटॉप पे ना सिंपली आपको क्या दिखेगा, एक रिसाइकल बिन दिखता है। ठीक है, जनरली एक ग्लास की तरह दिखता है। ठीक है, ग्लास की तरह। अभी ये ग्लास आप देख रहे होंगे तो क्या है, पूरी तरीके से खाली है। ठीक है, इम्पटी है। क्यों इम्पटी है? क्योंकि इसके अंदर कोई वेस्ट मटेरियल नहीं है। ठीक है, तो चलिए अभी मैं आपको बताता हूं कि ये डेस्कटॉप पर ये जो रिसाइकल बिन है ना, इसको हम क्यों यूज करते हैं। जो आप डॉक्यूमेंट्स नहीं रखना चाहते हैं, जो आपके लिए वो आवश्यक नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, उस फाइल्स को, उस वीडियो को, उस आडियो को आप क्या करोगे, डिलीट कर दोगे। तो वो कहाँ चला जाएगा आपका, डस्टबिन में। जैसे घर में एक डस्टबिन होता है ना, उसी तरह से computer में भी एक डस्टबिन होता है जिसे हम रिसाइकल बिन कहते हैं। क्लियर है क्या? तो यानी जो भी आप डिलीट करोगे वो कहाँ जाएगा, रिसाइकल बिन में जाएगा। क्लियर है क्या? और ये कहाँ पे मिलेगा आपको, डेस्कटॉप पे मिलेगा। ठीक है, लेकिन याद रहे अगर आपने रिसाइकल बिन से उस फाइल को डिलीट कर दिया जिस फाइल को पहले आपने डिलीट किया था, रिसाइकल बिन में आया था, अगर वो रिसाइकल बिन में आया है और फिर आपने रिसाइकल बिन से उस चीज़ को डिलीट कर दिया तो फिर वापस वो आपका नहीं आएगा, परमानेंट डिलीट हो जाएगा। ठीक है, लेकिन हो सकता है कि आपने फाइल को डिलीट करना चाह रहे थे कोई और फाइल और डिलीट हो गया गलती से कोई और फाइल। जो फाइल डिलीट हुआ है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था आपके लिए। ठीक है, तो फिर वो कैसे पाओगे, तो आप चले जाओगे रिसाइकल बिन में और वहाँ पे आपको वो फाइल शो होगा, उसे आप रिस्टोर कर सकते हो। ठीक है, तो वापस आपको वो फाइल मिल जाएगा। और अगर आपको वो फाइल नहीं चाहिए तो आप वहाँ से परमानेंटली डिलीट कर सकते हो। तो I hope आपको रिसाइकल बिन के बारे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए तो आगे मूव करते हैं। अब ना मैं आपको how to create a folder के बारे में बताऊंगा। मतलब सिंपली ये कह लो कि कैसे हम डेस्कटॉप पे या फिर कहीं भी कोई भी फोल्डर कैसे बनाते हैं, इसके बारे में हम आपको समझाएंगे। ठीक है, तो देखिए सिंपली क्या करना होता है, मैं आपको डेस्कटॉप के बारे में बता रहा हूँ। सबसे पहले ना आपको डेस्कटॉप पे माउस का राइट बटन क्लिक करना है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको क्या बताया था कि माउस का राइट बटन ना हम तब यूज करते हैं जब मुझे जो काम करना है उससे रिलेटेड एक्स्ट्रा ऑप्शन की जरूरत पड़ती है। तो मुझे एक्चुअली डेस्कटॉप पे फोल्डर बनाना है तो मुझे एक्स्ट्रा ऑप्शन चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, राइट बटन क्लिक करूंगा। जैसे मैं ना डेस्कटॉप पे राइट बटन क्लिक करता हूं माउस का, वैसे मेरे पास एक ऐसा पॉपअप खुलता है, इसी को पॉपअप या विंडो बोलते हैं। तो ऐसा एक विंडो खुलता है, ठीक है, पॉपअप खुलता है और उस पर ना हमको जनरली कहाँ पे जाना होता है, न्यू ऑप्शन पे। जैसे ना हम न्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना तो हमारे पास फिर से क्या होगा, हमारे पास एक और पॉपअप खुलेगा और इस पॉपअप पे हमें कहाँ क्लिक करना है, जनरली फोल्डर पे। ठीक है, पहले आपको कहाँ पे क्लिक करना है, न्यू पे, फिर कहाँ पे क्लिक करना है, फोल्डर पे। जैसे आप फोल्डर पे क्लिक करोगे ना, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। इंटरफेस का मतलब स्क्रीन शो होगा और आपको क्या करना है ना, यहाँ पे जनरली आपको अपना नाम टाइप करना है, या फिर जिस नाम से फोल्डर बनाना चाहते हो ना वो नाम आपको टाइप करना है, और फिर आपको क्या करना है, इंटर कर देना है। और जैसे ही आप इंटर करते हो ना आपका फोल्डर क्रिएट हो जाता है। है ना कितना आसान फोल्डर बनाना। तो आपको सिंपली क्या करना है, पूरे 5 स्टेप्स में आपका फोल्डर बनके तैयार। डेस्कटॉप पे आपको माउस का राइट बटन क्लिक करना है, फिर आपको न्यू ऑप्शन पे जाना है और आपको फोल्डर पे ऑप्शन पे जाना है। फिर आपको ऐसा शो होगा, वहाँ पे अपना नाम डालना है या फिर जो भी, अ, फाइल्स का नाम होगा वो नाम डालोगे आप फोल्डर को बनाने के लिए, और फिर आप इंटर कर दोगे और आपका फोल्डर बनके तैयार हो जाएगा। तो हमने आपको यहाँ पे फोल्डर के बारे में बताया, ठीक है। नेक्स्ट video बहुत जल्दी आने वाला है, ठीक है। और अगर आपको हमारी video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को, अ, लाइक भी कर दे भाई, और सब्सक्राइब भी कर दें, ठीक है। और शेयर भी ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने relatives के साथ। अभी कुछ दिन पहले ना मैंने पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड एक video डाला था, ठीक है, और इस video को ना आपने बहुत सपोर्ट किया है। और अगर आपको वैसी video और उसके आगे का नेक्स्ट पार्ट यानी पार्ट नंबर 2 आपको चाहिए ना, तो कमेंट करें ताकि हम उस पर पार्ट 2 जल्दी से जल्दी video लेकर के आएँ। चलिए तो फिर मिलते हैं एक नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care.